जय श्री कृष्णा। दोस्तों, Life Keeper में आपका स्वागत है। साथियों, कर्म योग, कर्म शब्द का अर्थ है क्रिया, तो कर्म योग कर्म का मार्ग है। कर्म योग के अभ्यास का अर्थ है फल की इच्छा किए बगैर कर्तव्यों का पालन करना। जैसा कि भगवत गीता में भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि तुम फल की चिंता किए बिना अपना कर्तव्य करो। कर्मयोगी इसीलिए कर्म करता है कि उसे कर्म करना अच्छा लगता है और इसके परे उसका कोई हेतु नहीं है। कर्मयोगी कर्म का त्याग नहीं करता, वह केवल कर्मफल का त्याग करता है और कर्मजनित दुखों से मुक्त हो जाता है। दोस्तों, श्री कृष्ण भगवान जब अर्जुन को गीता उपदेश में कर्म योग और कर्मफल का ज्ञान दे रहे होते हैं तो अर्जुन पूछते हैं, हे जनार्दन, आप कह रहे हो कि कर्म की अपेक्षा ज्ञान श्रेष्ठ मान्य है, तो फिर आप मुझे इस भयंकर कर्म में क्यों लगाते हैं? आप मिले हुए से वचनों से मेरी बुद्धि को मानो मोहित कर रहे हैं, इसलिए उस एक बात को निश्चित करके कहिए जिससे मैं कल्याण को प्राप्त हो जाऊं। तो श्री कृष्ण बोलते हैं, है निष्पाप, इस लोक में दो प्रकार की निष्ठा है। उनमें से सांख्य योगियों की निष्ठा तो ज्ञान योग की माया से उत्पन्न हुए संपूर्ण गुणों में बरतते हैं तथा मन, इंद्रिय और शरीर द्वारा होने वाली संपूर्ण क्रियाओं में कर्तापन के अभिमान से रहित होकर परमात्मा में एक ही भाव से स्थित रहने का नाम ज्ञान योग है और इसी को संन्यास, सांख्य योग आदि नामों से भी कहा जाता है। और योगियों की निष्ठा कर्मयोग से फल और आसक्ति को त्याग कर भगवदा ज्ञान अनुसार केवल समत्व बुद्धि से कर्म करने का नाम निष्काम कर्मयोग है। इसी को समत्व योग, बुद्धि योग, कर्मयोग आदि नामों से भी कहा गया है। है अर्जुन, मनुष्य न तो कर्मों का आरंभ किए बिना निष्कर्मता को प्राप्त होता है और न ही कर्मों के केवल त्याग मात्र से सिद्धि प्राप्त होता है। निसंदेह कोई भी मनुष्य किसी भी काल में क्षण मात्र भी बिना कर्म किए नहीं रहता है, क्योंकि सारा मनुष्य समुदाय प्रकृति गुणों द्वारा परवश हुआ कर्म करने के लिए बाध्य किया जाता है। तथा जो मूढ़ बुद्धि मनुष्य समस्त इंद्रियों को हठ पूर्वक ऊपर से रोककर मन से उन इंद्रियों के विषयों का चिंतन करता रहता है, वह मिथ्याचारी अर्थात दंभी कहा जाता है। किंतु हे अर्जुन, जो पुरुष मन से इंद्रियों को वश में करके समस्त इंद्रियों द्वारा कर्मयोग का आचरण करता है, वही सबसे श्रेष्ठ है। यज्ञ के निमित्त किए जाने वाले कर्मों से अतिरिक्त दूसरे कर्मों में लगा हुआ ही यह मनुष्य समुदाय कर्मों से बंधता है। इसलिए हे अर्जुन, तुम आसक्ति से रहित होकर उस यज्ञ के निमित्त ही भली भांति कर्तव्य कर्म करो। तुम लोग इस यज्ञ द्वारा देवताओं को उन्नत करो और देवता तुम लोगों को उन्नत करेंगे।
इस प्रकार निस्वार्थ भाव से एक दूसरे को उन्नत करते हुए तुम लोग परम कल्याण को प्राप्त हो जाओगे। यज्ञ द्वारा बढ़ाए हुए देवता तुम लोगों को बिना मांगे ही इच्छित भोग निश्चय ही देते रहेंगे। इस प्रकार उन देवताओं द्वारा दिए हुए भोगों को जो पुरुष उनको बिना दिए स्वयं भोगता है, वह चोरी के समान है। यज्ञ से बचे हुए अन्न को खाने वाले श्रेष्ठ पुरुष सब पापों से मुक्त हो जाते हैं, और जो पापी लोग अपना शरीर पोषण करने के लिए ही अन्न पकाते हैं, वे तो पाप को ही खाते हैं। संपूर्ण प्राणी अन्न से उत्पन्न होते हैं। अन्न की उत्पत्ति वृष्टि से होती है तथा वृष्टि यज्ञ से होती है, और यज्ञ विहित कर्मों से उत्पन्न होने वाला है। कर्म समुदाय को तुम वेद से उत्पन्न और वेद को अविनाशी परमात्मा से उत्पन्न हुआ जानो। इससे सिद्ध होता है कि सर्वव्यापी परम अक्षर परमात्मा सदा ही यज्ञ में प्रतिष्ठित है। है पार्थ, जो पुरुष इस लोक में इस प्रकार परंपरा से अपने कर्तव्य का पालन नहीं करता है, वह इंद्रियों द्वारा भोगों में रमण करने वाला पापायु पुरुष व्यर्थ ही जीता है। परंतु जो मनुष्य आत्मा में ही रमण करने वाला और आत्मा में ही संतुष्ट हो, उसके लिए कोई कर्तव्य नहीं है। ऐसे महापुरुष का इस विश्व में न तो कर्म करने से कोई प्रयोजन रहता है और न ही कर्मों के नहीं करने से ही कोई प्रयोजन रहता है, तथा संपूर्ण प्राणियों में भी इसका किंचन मात्र भी स्वार्थ का संबंध नहीं रहता है। इसलिए तुम निरंतर आसक्ति से रहित होकर सदा कर्तव्य कर्म को भली भांति करते रहो, क्योंकि आसक्ति से रहित होकर कर्म करता हुआ मनुष्य परमात्मा को प्राप्त हो जाता है। श्रेष्ठ पुरुष जो भी आचरण करता है, अन्य पुरुष भी वैसा ही आचरण करते हैं। वह जो कुछ प्रमाण कर देता है, समस्त मनुष्य समुदाय उसी के अनुसार बरतने लग जाते हैं। है अर्जुन, मुझे इन तीनों लोकों में न तो कुछ कर्तव्य है और न कोई भी प्राप्त करने योग्य वस्तु अप्राप्त है, तो भी मैं कर्म में ही बरतता हूँ, क्योंकि यदि कदाचित मैं सावधान होकर कर्मों में न बरतूं तो बड़ी हानि हो जाएगी। क्योंकि मनुष्य सब प्रकार से मेरे ही मार्ग का अनुसरण करते हैं, इसलिए यदि मैं कर्म न करूँ तो सब मनुष्य नष्ट भ्रष्ट हो जाएंगे, और मैं संकरता का करने वाला तथा इस समस्त प्रजा को नष्ट करने वाला कैसे बन सकता हूँ। परमात्मा के स्वरूप में अटल स्थित हुए ज्ञानी पुरुष को चाहिए कि वह शास्त्र विहित कर्मों में आसक्ति वाले अज्ञानियों की बुद्धि में भ्रम उत्पन्न न करे, किंतु स्वयं शास्त्र विहित समस्त कर्म भली भांति करता हुआ उनसे भी वैसे ही करवाए।
वास्तव में संपूर्ण कर्म सब प्रकार से प्रकृति के गुणों द्वारा किए जाते हैं, तो भी जिसका अंतकरण अहंकार से मोहित हो रहा है, ऐसा अज्ञानी मैं करता हूँ। परंतु गुण विभाग और कर्म विभाग के तत्व को जानने वाला ज्ञान योगी संपूर्ण गुणों में बरत करता है और वह ऐसा समझकर उनमें आसक्त नहीं होता है। प्रकृति के गुणों से अत्यंत मोहित हुए मनुष्य गुणों में और कर्मों में आसक्त रहते हैं। उन्हें पूर्णत्या न समझने वाले मंदबुद्धि अज्ञानियों को पूर्णत्या जानने वाला ज्ञानी विचलित न करे। है अर्जुन, तुम मुझ अंतर्यामी परमात्मा में लगे हुए चित्त द्वारा संपूर्ण कर्मों को मुझ में अर्पण करके आशारहित, ममतारहित और संतापरहित होकर युद्ध करो। है पार्थ, सभी प्राणी प्रकृति को प्राप्त होते हैं, अर्थात अपने स्वभाव के परवश हुए कर्म करते हैं। ज्ञानवान भी अपनी प्रकृति के अनुसार चेष्टा करता है, फिर इसमें किसी का हठ करने से कोई फायदा नहीं है। अच्छी प्रकार आचरण में लाए हुए दूसरे के धर्म से गुण रहित पर भी अपना धर्म अति उत्तम है। अपने धर्म में तो मरना भी कल्याणकारक है और दूसरे का धर्म भय को देने वाला है। दोस्तों, अर्जुन बोलते हैं, हे कृष्ण, तो फिर यह मनुष्य स्वयं न चाहते हुए भी बलात् लगाए हुए की भांति किससे प्रेरित होकर पाप का आचरण करता है? भगवान श्री कृष्ण बोले, रजोगुण से उत्पन्न हुआ यह काम ही क्रोध है। यह बहुत खाने वाला अर्थात भोगों से कभी न अघाने वाला और बड़ा पापी है। जिस प्रकार धुएं से अग्नि और मैल से दर्पण ढका जाता है तथा जिस प्रकार जेर से गर्भ ढका रहता है, वैसे ही उस काम द्वारा यह ज्ञान ढका रहता है। और हे अर्जुन, इस अग्नि के समान कभी न पूर्ण होने वाले काम रूप ज्ञानियों के नित्य वैरी द्वारा मनुष्य का ज्ञान ढका हुआ है। इस प्रकार बुद्धि से पर अर्थात सूक्ष्म, बलवान और अत्यंत श्रेष्ठ आत्मा को जानकर और बुद्धि द्वारा मन को वश में करके तुम इस कामरूप दुर्जय शत्रु को मार डालो। तो दोस्तों, हमें सिर्फ अपने कर्मों पर ध्यान देना चाहिए और अच्छे और बुरे दोनों परिणाम को स्वीकार करो, क्योंकि कर्म योग कहता है कि जब आपको अपने कर्मों का फल मिले, चाहे वह अच्छा हो या बुरा, सफलता हो या विफलता, उसे स्वीकार करें और उसका सम्मान करें, लेकिन खुद को इससे प्रभावित न होने दें। जब आपको सफलता मिले तो उसे स्वीकार करें, लेकिन सफलता को अपने सिर पर हावी न होने दें। अगले कार्य पर आगे बढ़े और उसी मनोभाव से अपने कर्तव्यों का पालन करते रहो। और अगर जब परिणाम में असफलता मिले तो इसे स्वीकार करें और इससे निराश न हो। क्या गलत हुआ इसका विश्लेषण करने के लिए रुकें और समझें कि आप भविष्य और अगले कार्य में बेहतर कैसे कर सकते हैं।
दोस्तों, हमें उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। कृपया अपना कमेंट करके हमें जरूर बताएं और वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और साथ में बेल आइकन को भी दबा दें ताकि जब भी चैनल पर नया वीडियो आए तो सर्वप्रथम आपको मिले। धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ हो।